So hi students, कैसे हो आप सब? So आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं इस चीज़ के बारे में So अगर आप इस चीज़ का मतलब समझ गया हो, तो आप सही वीडियो में आए हो So आज हम लोग पढ़ने वाले हैं bubble sort के बारे में So bubble sort क्या होता है? Bubble sort is basically a sorting algorithm जो कि हम use करते हैं computer science में to sort any array array को ascending order में sort करना हो या फिर descending order में sort करना हो हम इसका use कर सकते हैं so bubble sort कैसे काम करता है यह सारी चीज़े हम यहापे जानेगे so अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe जरूर करना and चलो अभी studio को start करते हैं so बात करें अगर हम bubble sort की bubbles की tendency पर पढ़ा है जो कि होता है कि bubbles अगर हम पानी के अंदर bubbles को बनाते हैं तो bubble हमेशा उपर जाने की कोशिश करते हैं या फिर end point की तरफ भागने की कोशिश करते हैं so bubbles की एक tendency होती कि हमेशा last में या end की तरफ भागने की कोशिश करेंगे तो इसी tendency का हम use करते हैं bubble sort में and basically इसी लिए इस algorithm का नाम bubble sort भी पढ़ाए तो अभी हम आते हैं bubble sort पे हैं इसको समझते हैं तो बात करें आप bubble sort की तो यहाँ पे एक example के इसको समझाता हूँ तो तुम्हें better समझ में आएगा जैसे मानलो हमाँ पास में एक array है and यहाँ पे array के अंदर मैं कुछ values दे दूँगा जो की unsorted होंगी because sorted array को sort करने का कोई मतलब नी बनता है हम यहाँ पे random कुछ values generate कर देते हैं मानलो हम 5 तक की values लेते हैं बट आगे पीछे करके ले लेते हैं तो suppose यहाँ पे सबसे पहले हम ले लेते हैं 4 फिर next number ले लेते हैं 5 यहाँ पे ले लेते हैं 1 कुछ भी randomly मैं ले रहा हूँ यह हो जाएगा 3 and बचा 2 तो मैंने 1 से लेके 5 तक sequence में number ली हैं आप कोई भी random number से यहाँ पे ले सकते हो यह algorithm उन पे भी सही से काम करेगी तो मानलो यह हमारा sequence है और यहाँ पे array के indexes मैं नीचे लिख देता हूँ this is 0 index, this is 1 index, this is 2, this is 3 and this is 4 तो यह हमारा शुरुआत में जो है this is our unsorted array यह array हमारा sorted अभी नहीं है क्योंकि इसमें जो values हमाई हैं वो unsorted हैं अभी वो arranged form में नहीं है तो यही हमारा काम है हमें इस array को अभी arrange करना है so इसको arrange करने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे bubble sort algorithm लगाएंगे so first we will copy this and अभी हम इसको sort करना start करते हैं, so यहाँ से मैं start करूँगा यह हो जाएगा हमारा step number 1 so step number 1 में हम क्या करेंगे देखो, यहाँ पे हम bubble sort लगाएंगे so bubble sort technique में हम क्या करेंगे सबसे पहला का हम यह करते हैं कि यहाँ पे हम repeatedly अलग-अलग elements को आपस में check करते हैं जैसे कि for example, हम starting से चलेंगे यानि कि 4 की तरफ से चलेंगे 0 index से and उसको उसके adjacent element से यहाँ पे compare करेंगे so 4 का adjacent element यहाँ पे कौन सा है that is 5 हम यह check करेंगे क्या 4 and 5 आपस में सही order में है सही order में होने का मतलब यह है क्या left वाला element, right वाले element से चोटा है तो देख सकते हो 4 अभी 5 से चोटा है मतलब 4 and 5 आपस में सही order में है मतलब वो ascending order में है यहाँ पे पहले हम ascending order में sort कर रहे हैं ascending का मतलब छोटा value पहले होना चाहिए बड़ा value आगे होना चाहिए तो 4 and 5 तो ascending में है तो कोई दिक्कत नहीं है यह दोनों सही position पे है तो इनको हम ऐसी छोड़ देंगे फिर next element जो हम compare करेंगे वो 5 and 1 को करेंगे अब next pair आगे है हमारा 5 and 1 का तो यहाँ पे अगर हम देखें तो 5 and 1 थोड़ा सा हमें odd लग रहा है क्यों because 5 बड़ा है और 1 छोटा है तो इनको इस order में नहीं होना चाहिए सही order क्या होगा पहले 1 आएगा then 5 आएगा बलब छोटा बड़ा sequence यहाँ पे हम check करेंगे दो numbers का तो यहाँ पे 5 और 1 क्योंगी सही order में नहीं है so that's why यहाँ पे हम 5 को ले आएंगे 1 की जगा पे और 1 को भेज देंगे 5 की जगा पे तो यहाँ पे swapping हमें करनी पड़ेगी तो यहाँ पे हम swapping करेंगे swapping का मतलब क्या होता है interchange करना यानि कि दोनों values को उठा के उनकी जगा हम change कर देंगे यहाँ पे 1 है और यहाँ में 5 है तो यानि कि इनको swap कर देंगे तो दोनों की जगा बदल जाएगी इस जगा पे आजएगा 1 और इस जगा पे आजएगा 5 swap करना मतलब दोनों की values आपस में interchange कर देना एक तरह से अब इसके बाद ये काम करने के बाद में हम आएंगे दूसरे pair पे तो अब आगे हम चेक करेंगे 5 और 3 को तो 5 और 3 क्या 5 3 से बड़ा है मतलब कि यहाँ पे क्या order हमारा गलत है तो देख सकते हो 5 बड़ा है 5 को आगे होना चाहिए 3 को पहले होना चाहिए तो यहाँ पे भी क्या होगा swapping होगा 5 को यहाँ 3 की जगा पे आना है और 3 को 5 की जगा पे आना है जहाँ जहाँ भी तुम्हें correct order नहीं मिलेगा वहाँ वहाँ पे उन दोनों pair of numbers को swap कर दोगे तो यहाँ पे swapping हो जाएगी 5 और 3 की तो यहाँ पे 5 को भेज देंगे 3 की जगा पे और 3 को भेज देंगे 5 की जगा पे तो यहाँ पे swap कर लो जल्दी से यह हो जाएगा यहाँ पे आ जाएगा 3 और यहाँ पे आ जाएगा 5 ठीक है फिर last में यहाँ पे चेक करेंगे क्या यह पेयर आपका सही order में है क्या 5 2 से छोटा है बट यहाँ नहीं है 5 तो बड़ा हो गया तो again यहाँ फिर से swapping होगी यहाँ पे 5 को हम swap कर देंगे 2 के साथ यहाँ पे भी क्या हो जाएगा यहाँ पे 5 की जगा पे आ जाएगा 2 और 2 की जगा पे आ जाएगा 5 तो यहाँ आ गया और 5 यहाँ पे आ गया यहाँ पे अगर तुम ध्यान दोगे जो एक iteration के बाद में जो सबसे largest element था largest element has come to the end जो largest element हमारा है has come to an end सो यहाँ पे largest element end पे आ गया मतलब last में पहुँच गया सो यही होता है bubble out अब तुमारा देख सकते हो जो last का element है that has come to its proper place मतलब वो bubble out होके बाहर आ चुका है सो इसी लिए हम इस sorting technique को बोलते हैं bubble sort यहाँ पे हमने क्या किया पूरे array में हर एक pair of element को आपस में compare किया क्या वो सहीर जगा पे है कि नी तो जहाँ जहाँ order बेक हो रहा था वहाँ वहाँ पे हमने adjacent element को आपस में swap कर दिया था तो ऐसा करते करते क्या हुआ एक पूरे यहाँ पे traverse में हमारा जो largest element था it has come to the end यानि कि अब हमारी array का यह जो last वाला हिस्सा है this is sorted बट इतना हिस्सा अभी भी क्या है this part is unsorted so next iteration में जब हम दुबारा अब यह काम करेंगे तो हमाँ पस एक element sort हो चुका है तो अब हमें सिर्फ कहां तक sort करना है we have to sort only till 3, 0 से लेके 3 तक का हिस्सा sort करना है because उतना ही unsorted बचा है तो इस चीज़ का आप ध्यान देंगे so again फिर से अब next step पे आते हैं एक बार और हमें यही काम करना होगा क्योंकि तो bubble sort एक step पे नहीं होता you have to do multiple steps तो अब आते है step 2 पे so अब हमें second वाले step में सिर्फ इतने part of array को sort कर तब है जो मैंने line बनाई है इसके left side को ही swap करना है because उतना ही part आपका unsorted है तो चलो यहाँ पे देखते हैं line से तो सबसे पहले हम start करेंगे zero index से यानि की 4 की तरफ से तो पहले हम check करेंगे किसको किसको first के दो element आपस में हम check करेंगे इन दोनों को like क्या यह दोनों सही order में है तो यहाँ पे हमें दिख रहा है 4 and 1 सही order में नहीं है क्योंकि 4 is greater than 1 तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा swapping swap का मतलब दोनों की जगा interchange हो जाएगी 1 की जगा 4 आ जाएगा और 4 की जगा 1 आ जाएगा तो यहाँ पे 4 इधर आ गया यहाँ पे और 1 आ आ गया इस जगा पे ठीक है दोनों आपस में swap हो गया then again 4 और 3 को हम आपस में चेक करेंगे 4 और 3 तो यानि कि यहाँ पे भी देख रहे हो correct order नहीं है 4 is greater than 3 4 and 3 आपस में say order में नहीं बैट रहे है तो यहाँ पे भी क्या होगा swapping आ जाएगा यहाँ पे 4 और 3 की जगा पे 4 आ गया और 4 की जगा पे 3 आ गया यानि कि इस जगा 4 आ गया और यहाँ पे 3 swap होगी values फिर उसके बाद 4 और 2 को हम आपस में चेक करेंगे ठीक है next pair of element यह है तो 4 और 2 को जैसी चेक करोगे यहाँ पे भी तुम्हें दिख रहा है that 4 and 2 order में नहीं है तो यहाँ again swapping होगी और 2 की जगा पे 4 आ जाएगा और 4 की जगा पे 2 तो यहाँ पे 2 आ गया और यहाँ पे 4 आ गया तो यानि कि यह जो 4 है this is second largest element तो second largest element has came to the second point तो यानि कि अब हमें दिख रहा है कि यह वाला part यह दोनों last के जो elements है now these both these two both have came to their proper position और यह वाला हिस्सा जो यह 3 बच्चे हैं शुरुवात के these are unsorted तो एक-एक step जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे जो largest element फे second largest element यह अपनी जगा पे पहुँचता जा रहा है और हमारा जो बचा हुआ array है सिर्फ उतना ही unsorted बच रहा है तो next time अब step 3 पे जब हम sorting करेंगे तो हमें सिर्फ इतने part of array को जो की unsorted बच रहा है लेफ्ट वाला उतने को ही sort करना है तो अभी हम start करते है अपना step number 3 so step number 3 में हमें again कहां से start करना है starting से इस जगा से zero index से तो हमेशा start जो हम comparison का करते हैं वो zero index से ही करते हैं हर बाद चाहे जितने iterations हो तो यहाँ पे step number 3 में भी हम शुरुआ से शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम check करेंगे क्या 1 और 3 आपस में सही position पे हैं तो यहाँ पे हमें दिख रहा है that 1 is less than 3 यानि की 1 और 3 सही जगा पे हैं तो इनको आपस में swap नहीं करेंगे फिर उसके बाद next pair को हम check करेंगे यानि की 3 और 2 को यहाँ पे check करेंगे क्या यह दोनों सही जगा पे हैं so 3 छोटा होना चाहिए बट नहीं है 3 2 से बड़ा है तो यहाँ पे हमारा swapping हो जाएगा because यहाँ पे दोनों सही जगा पे नहीं placed है so 3 और 2 को हम सही जगा पे ले आएंगे आपस में swap कर देंगे so 3 and 2 will be swapped 3 की जगा पे आजाएगा 2 and 2 की जगा पे आजाएगा 3 so यहाँ पे 2 आगया है यहाँ पे 3 आगया so बस इतने ही part of the array तक हमें चलना था because आगे का हिस्सा 3 और 4 index वाला वो तो पहले से sort हो चुका है this element has came कहां पे 3rd last place पे पहुँच गया है यानि कि अब हमारा इतना part of array क्या हो गया this part of array is sorted this part of array is sorted unsorted कितना बचा सिर्फ यह दोनो unsorted ठीक है तो चलो फिर से last step कर लेते है step number 4 so यह हो जाएगा last step 4 बस इसके बाद हमारा array sort हो जाएगा से तो sort हो गया है but last step भी हम करना पड़ेगा because यह आपका algorithm का हिस्सा है fourth step start करते हैं जल्दी से fourth step में भी हम starting से शुरू करेंगे and यहाँ बस हम यह check कर लेंगे कि यह दोनों आपस में सही जगा पे है कि नही because starting से करने में सिफ यहाँ पे एक ही पेर मिल रहा है तो बस यह हमें चेक करना है तो यहाँ पे हमें दिख रहा है that one and two one is less than two obviously तो अपनी जगा पे हैं दोनों तो यानि कि यहाँ पे there will be no swapping but यह करना होता है because हो सकता है कभी-कभी यहाँ पे आपको last में भी unordered pair मिल जाए मतलब यहाँ पे कुछ बड़ा छोटा हो जाए तो यहाँ पे लेकिन one or two सही जगा पे है तो इनको हम swap नहीं करेंगे यानि कि step number four के बाद में we get our final sorted array so यहाँ पे हमको क्या मिल गया है we get our sorted array कहां के बाद step number four के बाद जब sort हो गया है तो obviously एक element को तो अब हम compare करेंगे step five में तो step number four के बाद में हम यहीं पे अपने iterations को रोग देंगे तो यहाँ पे तुम देख सकते हो that अगर हमारा array was of size five तो यहाँ पे हमें कितने steps लगे array को sort करने में we have four number of steps to sort the array यानि कि if array का size array size is equal to n तब हमें कितने number of steps लगते हैं then number of steps in bubble sort is equal to n-1 यानि कि 5 size का array है तो 4 steps लगेंगे अगर 10 size का array लोगे तो यहाँ पे कितने steps लगेंगे 9 steps लगेंगे और यहाँ पे 9 में main iterations की बात कर रहा हूं उन comparisons की बात नहीं कर रहा हूं because हर step में number of comparison भी हो रहा है तो यह है तुम्हारा bubble sort के काम करने का तरीका I hope तुम्हें यह समझ में आ गया होगा यहाँ पे इस तरह bubble sort काम करता है तो अभी हम बात कर लेते हैं इसके Java code की तो पहली बार तो यहाँ पे हमें दो काम करने पड़ रहे हैं पहली बार तो यह जो steps हैं इसके लिए हमें एक लूप लगाना पड़ेगा and second चीज यहाँ पे हमें एक और लूप लगाना पड़ेगा for those comparisons जो हम comparison करा रहे हैं हर step पे तो इसका code यहाँ पे ध्यान से समझना भी तो यहाँ पे bubble sort के code की मैं बात करूँ यहाँ पे देखो दो लूप लगते हैं पहली बात पहला जो लूप लगता है that is for i starts from 0 मैं यहाँ पे तुम्हें algorithm बतारों सिर्फ i starts from 0 कहां तक to n-1 n-1 तक हम लूप चलाते हैं i का यह किसलिए होता है for steps for iterations हर बार step 1 step 2 step 3 मैंने लिखा है यह उसके लिए होता है then हर step में हर step में हम क्या कर रहे थे यहाँ पे हम हर दो pair of elements को आपस में check कर रहे थे so उसके लिए एक अलग loop चलता है for j का j भी कहां से start होता है शुरुआ से ही तो comparison करना स्टार्ट करते हैं so this starts from 0 लेकिन कहां तक this goes to हर बार देखो क्या हो रहा था हर बार हम end तक नहीं जा रहे थे हर step के बाद में हमारा कुछ part of error last का sorted हो जाता है तो हम last से उतने कम तक ही चलते हैं हर बार तो हर बार number of comparison शुरू तो शुरुआ से होंगे लेकिन कहां तक जाएंगे वो थोड़ा थोड़ा कम होता जाता है हर step के बाद तो इसलिए जो J वाला loop होता है हमारा J वाला loop हर बार कम होता जाता है यानि कि यहाँ पे हो जाता है N-I इस जगा पे N-I-1 तो J का loop हर बार कम होता जाएगा और यह किसलिए है For comparison यह तुमारा comparison वाला loop है इसमें हम elements को comparison करते हैं इस loop की मदद से अब देखते हैं तो यहाँ पर comparison वाले loop के अंदर ही हम क्या compare करते हैं हम एक element को आगे वाले element से compare करते हैं तो इस जगा पर हम लिखते हैं if क्या a at j मतलब कि jth element यानि कि 0 वाला element क्या 1 वाले से बड़ा है यानि कि a at j क्या greater than है a at j plus 1 वाले element से अगर ऐसा होता है अगर ये वाला element left side वाला आगे वाले element से बड़ा है तो हमें दोनों को swap कर देना है अब swapping का logic तुम लोगों ने पढ़ रखा है 9th class में so swapping कैसे करते हैं then यहाँ पर हम कर देंगे swap मैं पहले comment दे देता हूँ ताकि तुम लोगों पता लग जाए to a at j ले देंगे और यहाँ पे इसके बाद में a at j will be equal to हो जाएगा a at j plus one a at j में हम a at j plus one की value देंगे और a at j plus one में हमें किसकी value देनी पड़ेगी अपने temp यानि की t वाले variable की तो बस ये काम हो गया swapping हो गई उसके बार दोनों loop के हम हम यहाँ पे brackets close कर देंगे और बस हमारा यहाँ पे काम हो गया तो यह है तुमारा bubble sort का एक तरह से algorithm तो इसी को तुम java में लिख दोगे proper तरीके से और यह तुमारा bubble sort की तरह काम करने लगेगा तो चलो कि programming window open करते हैं और इसका एक से program बना के देखते हैं तो चलो यहाँ पर हम बनाते हैं bubble sort का एक छोटा सा program सो यहाँ पर जो हम array लेंगे sort करने के लिए वह मैं user से input नहीं करूंगा वह मैं अपने आप से पहले से मान लोंगा तो यहाँ पर हम छोटा सा array ले जाते हैं int a is equal to और यहाँ पर कुछ elements हम randomly दे देते हैं suppose मैं दे दिया 10 फिर उसके बाद 8 फिर उसके बाद यहाँ पर दे दिया 1 फिर उसके बाद 5 यह random values मैं ऐसी दे रहा हूं फिर 9 दे दिया यहाँ पर अगर चाहो minus की value दे सकते हो बढ़ रो नहीं देते हैं चलो यहाँ पर सपोसर हम दे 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 7 तो यह आपका एक random मैंने array दे दिया कितने size का है 1 2 3 4 5 6 चलो दो और values दे दे 8 size का हो जाएगा यहाँ पर हम दे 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 चलो 6 और एक और कोई value यहाँ पर दे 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 तो यह हमारा 8 size का array हो गया और यहाँ मैंने random ऐसी values दे दी है आगे पिछे करके तो अभी हम इसको sort करते है यह हमारा क्या है this is unsorted array यहाँ पर हम एक comment दे देते है this is unsorted array यह हमारा unsorted array हो गया तो इस ही को हमें sort करना है using double sort so क्या मैंने code बताया था यहाँ पर हमें दो loop लगाने परते है पहला loop होता है i का और int i start होता है 0 से i कहां तक चलता है i less than n यहाँ पर n क्या है n होता है हमाएं array का size तो यहाँ पर हमें एक variable लेना पड़ेगा int n क्यूंकि हम बार बार size पर नहीं निकालेंगे int n is equal to a.length यह हमने series दे n ले लिया n यहाँ पर क्या है n is the size of the array अगर यहाँ पर लिखना हो तो लिख सकते हो comment में size of our array यह हो गया हमारा n तो n हमारा size होता है array का यह ध्यान रखना so i starts from 0 i less than n और n minus 1 तक हम loop चलाते हैं because last तक हम नहीं जाते हैं हम second last element तक जाते हैं because compare second last को last से करते हैं इसलिए n minus 1 से less than तक हम loop चलाते हैं then i plus plus यह हो गया आपका 4 steps फिर इसके बाद इसके अंदर एक और loop चलता है यहाँ पर चाहो तो मैं comment दे देता हूं this is for steps जो main steps होते हैं उनके लिए यह वाला loop होता है फिर उसके बाद for comparisons हम चलाते हैं j वाला loop तो यह हो जाएगा for int i is equal to 0 starting comparison की हमेशा 0 से होती है but हर एक step में हम last के कुछ element कम compare करते हैं क्यों because वो part of error हमारा sort होता जाता हर एक step के बाद तो यहाँ पे हम j वाला loop चलाएंगे यह j वाला होगा so j is equal to 0 start करेंगे लेकिन j हर बार last तक नहीं जाएगा j will be less than n minus i i का value जैसे बढ़ेगा वैसे j का loop उतना कम बार चलेगा so यह हो जाएगा minus 1 यह होता है तुमारा j में कम होता जाता है हर बार n minus 1 तो उपर था ही इसमें आई एक और तुमारा कम होता जाएगा हर बार फिर उसके बार last में लिखेंगे j plus plus अब यहाँ पे अंदर comparison वाले loop में हम क्या करते हैं we check if क्या हमारा a at j वाला element a at j plus 1 वाले से बड़ा तो नहीं है जहाँ बड़ा होता है हमाँ swap करना होता है तो यहाँ पे हो जाएगा if a at j is greater than ascending की हम बात कर रहे है if a at j is greater than a at j plus 1 तो क्या हो जाएगा swapping swapping कैसे करते हैं यहाँ पे temporary variable ले देते हैं जिस भी type का तुमारा array होगा अगर number type का array है तो यह integer type का लिया जाएगा उसके बाद a at j is equal to a at j plus 1 यह हो गया उसके बाद a at j plus 1 यह हो जाएगा will be equal to t तो यह हमने क्या करा दिया swapping यह तुम्हारा swapping का तरीका होता है यह तुमने 9th में पढ़ा होगा swapping या interchanging of two values इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके programming पढ़ा ही जाती ही बड़ तुम लोग ध्यान नहीं देते हो और इसलिए तुम लोग को problem face होती है programming में तो यह हो गया swapping वाला part चाहो तो यह comment दे सकते हो this is swapping swapping का मतलब interchanging the values इसका value इसमें भेजना है इसका value इसमें भेजना है तो दो values को swap कर दिया interchange कर दिया तो यह हो गया तो यह है हमारा bubble sort का पूरा code चाहो तो इसका screenshot ले लो यहाँ पे इतना part of program तुमारा bubble sort का code है तो सबसे पहले मैंने array ऐसे लिया था फिर उसके बाद यहाँ प sorted array हमारा आया है वो भी तो display होगा तो यहाँ पे एक काम कर सकतो unsorted array जो है उसको पहले display करा दो फिर यहाँ पे sorted वाले को display कराएंगे तो unsorted array को पहले हम print करते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे systemat.print चलें क्या हो जाएगा unsorted array और सबसे पहले हम इसके elements को print कराएंगे print कराने के यहाँ हमें array को जब भी print कराते हैं उसके लूट चाहिए होता है so i will start from zero i less than हो जाएगा यहाँ पे size इसके पहले निकाल लेते हैं पहले ताकि size कहीं lose कर सके यहाँ तो size के बाद में यह चीज़ लिखता हूं we will print unsorted array कैसे print करेंगे i starts from zero i less than n यहाँ पे हो जाएगा i less than n और i plus plus उसके बाद यहाँ पे हम दे देंगे system order print ln नहीं लगाएंगे एकी line पे सारे elements को print करेंगे कॉमा कॉमा करके यह हो जाएगा a at i plus उसके बाद double quotes के अंदर यह हम कॉमा कॉमा करके सारे elements को print कर देंगे ठीक है उसके बाद जब हमारा array sort हो जाएगा तो इसको मैं यहाँ पे copy कर लेता हूं और sort करने के बाद में bubble sort जब यहाँ पे पुरा काम हो जाएगा bubble sorting का उसके बाद फिर हम प्रिंट करेंगे अपने sorted वाले array को तो यहां से u and हटा देता हूं तो array हमारा sort हो गया है sort होने के बाद में फिर से print हो जाएगा so अभी मैं इसको run करके देखता हूं यह आपका print हुआ था यह वाला array इसके बाद line change नहीं हुआ था ठीक है यह की line के बाद यह bigs होके आ रहा था अब run करते हैं इसको यहां पर run करेंगे and देखते हैं देखो अब सही से print होके आ रहा है unsorted array हमारा यह था जो की sorted नहीं है देख सकते हो उल्टे सीदे values हैं आगे आया है this was the quote for ascending order यह जो quote था यह ascending order के लिए था screenshot ले लो हो सकता है इसका PDF ना मिल पए तो screenshot ले लो इस चीज़ का ascending order के लिए bubble sort लगाओगे तो इस तरह लगेगा लेकिन अगर तुमसे question में कह दिया जाए कि descending order में करना है मतलब उल्टे order में करना है तब कैसे यह काम करोग तब कुछ नहीं बदलेगा पूरा algorithm सेम रहेगा loop सेम रहेंगे सब कुछ सेम रहेगा बस यहाँ पे यह जो greater than वाला symbol है यह less than में convert हो जाएगा मतलब यहां से greater than हटा के less than लगा दोगे बस मतलब अगर a at j छोटा होगा a at j प्लस वंते तो छोटा वाला element हम आगे बेश से ज ले जाएंगे और बड़े वाले element शुरुआत में रह जाएंगे तो descending order के लिए बस यह वाला beach का symbol change कर दिया जाता है अभी हगर हम इस same program को run करेंगे तो देखना यह उनी values को descending order में arrange कर देगा देख लो unsorted है रहे हमारा यह था और इस ने जो हमारा program उसनी का किया है यहाँ प होता है ascending में करना है बड़े values को आगे भेजना है तो a at j is greater than a at j plus 1 और अगर छोटे values को last में भेजना है तो a at j is less than a at j plus 1 यह हो जाता है so descending ascending order आप इपर note करके रख लो इसका screenshot ले लो ascending वाला इसका उल्टा हो जाएगा तो मन्या ascending वाला बताया था ascending वाला देख लो इस हो गया अब इसकी बाद एक और चीज में बता देता हूं इसी के साथ में that अगर यहाँ पर तुम्हाँ पास में string वाला array होता because कई बच्छे confused होते हैं कि अगर यहाँ पर हमें string array लेना हो तमान लो ऐसा कुछ होता string a is equal to और यहाँ पर numbers की जगा पर कुछ नाम होते सपोज ह जाएगा apple उसके बाद एक ले लेते हैं dragon fruit और यहाँ पर a से पहला हो गया तो यहाँ पर हम इसको change कर देते हैं थोड़ा सा apple आगे कर देते हैं यहाँ पर मैं ले लेता हूं पहले grapes तो यह हो गया और एक और दो नाम ले सकते हैं यहाँ पर तो यह हो जाएगा एक और ले ल ले array को हम कैसे alphabetical order में sort करें ये कई बार question आता है कि string array को sort करना है तो string array को किस तरह sort करना है समझना देखो bubble sort का algorithm बाकि सब वैसे ही रहेगा सब कुछ same रहेगा बस देखो red line कहां पे आने लगी है red line यहां पे आने लगी है क्यों because जो तुमारा array है array आप किस type का हो गया string type का और strings में अगर तुमने पढ़ा है अच्छे से तो string primitive data type नहीं होता जिसको हम less than या greater than से compare कर लें string को compare करने के लिए दो strings की तुलना करने के लिए उनको आपस में check करने के लिए कि कौन सी बड़ी string है कौन सी छोटी string है एक function होता है तुमने अगर functions of string पढ़ा होगा तुमने पता होगा तो यहाँ पे हम compare to function का use करते हैं तो यहाँ पे इसको हम remove कर देंगे यह जो बीच में यह greater than symbol लगा इसको हम remove कर देंगे पहली चीज़ और एक और चीज़ यहाँ पे change होगी यहाँ पे जो तुमने temporary variable माना है swapping कराने के लिए इसको पहली बात तो int से change करके क्या करना पड़ेगा string type का लेना पड़ेगा है ना जब string type कर लोगे तभी तो उसमे string वाली value निकल के save होगी पहली चीज़ यह उसके बाद इस condition में देखो red line आ रही इसको बदलना पड़ेगा because यहाँ पे primitive वाला case नहीं यह string का string is not a primitive data type कि हम less than greater than यूज़ कर पाएं यहाँ पे हमें compare to function का यूज़ करना पड़ेगा देखो जो यह symbol है इसको ऐसे याद रखना इसको हम भेज देंगे आगे ascending के लिए क्या use होता है यह use होता है इसको ऐसे याद रखना ascending के लिए यही use करना है तो बस इसी symbol को ऐसे copy कर लो और इसको भेज दो यहाँ आगे last में और यहाँ लगा दो greater than 0 ठीक है वही symbol उसी तरह से लगाया आगे लगा दिया greater than 0 बस बीच में यहाँ पर तुम्हें लगा देना है dot compare to इस तरह और बस यह हो गया तुमारा string के लिए code तयार string के लिए तुम्हें compare to function का use करना है confusion ना हो इसी लिए मैंने छोटा तरीका बता है जो तुम ascending order के लिए करते हो बीच में greater than symbol लगाते हो a at j greater than a at j plus one वो greater than symbol वहाँ से उठा के last में ले हो और बीच में बस लिख दो dot compare to इतना काम तुम्हें करना है ascending order में तुम्हा string पूरी तैयार हो जाएगी string आरे तो चलो इसको run करके देखते हैं देखते हैं क्या सारे नाम यहाँ पर ascending order में आये हैं कि नहीं आरेंज करो तब क्या करोगे तब यहाँ पर descending order के लिए देख लो यहाँ पर descending order के लिए बस यही चीज़ उल्टी हो जाएगी जैसे कि descending order में क्या करते थे यह चेक करते थे ना बीच में compare to लग जाएगा और वो जो बीच का greater than symbol है वो side में आके वहाँ 0 लग जाएगा बस इतना फरक करना होता है कोई confusion नहीं होगा symbol का जो direction है वो ऐसे ही रहेगा बस वो symbol last में आके उधर 0 लिख दोगे इतना ही करना होता है राइट बाकी मैं इसके notes में provide कर दूँगा पीडिया form में नीचे description में एक बार चेक कर लेना और इस तरह ही descending में काम करेगा भी इसको run करके देखते हैं तो चलो देख लो यह हो गया अब देखो यहां पर जितने भी नाम है तुमारे पहले unsorted में तो आगे पीछे है ठीक है फिर उसके बाद जब sort हो गया bubble sort का algorithm run हो गय फिर sorted array में इस तरह सारे यहां पर नाम प्रिंट हो गया है पहले यहां पर descending यानि कि last alphabet वाले जो है वो औरेंज पहले प्रिंट हुआ फिर उसके बाद G से grapes प्रिंट हुआ फिर ड्रागन फ्रूट फिर एपन यानि कि descending alphabetical order में मतलब dictionary के form में उल्टी तरफ से हम प्रिंट कर कर दी है अगर किसी भी पार्ट में कोई भी confusion रहा हो तो मुझे कमेंट में लिके बता देना अगर वीडियो तुम्हें पसंद आयो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना ताकि यूटूब को भी पता लग जाए कि जो वीडियो तुम देख रहे हो वो तुमें अच्छा ल कर दो